आज की वीडियो में आप एक ऐसा achar देखने वाले हैं जिसे आप बनाकर तुरंत एंजॉय कर सकते हैं। इसे मैच्योर होने के लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। इसके साथ ही इसका एक और बेनिफिट है, आप ये achar बनाकर सालों साल तक स्टोर कीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। गाइस, आज हम शेयर करने वाले हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का इंस्टेंट achar. यह achar इंस्टेंट होने के साथ साथ लंबे समय के लिए स्टोर किया जा सकता है। तो गाइस, रेसिपी ईजी है, टेस्टी बनता है ये achar, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ उमा रावत और आप देख रहे हैं foodzlife. तो आज हम बनाने वाले हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का मिक्स इंस्टेंट achar. अदरक, हरी मिर्च और लहसुन कितना कितना लेना है आपने पहले ये जान लेते हैं। अदरक 100 ग्राम ली है और ये पक्की वाली अदरक है जो थोड़ी सी हार्ड होती है, इनका achar जल्दी ख़राब नहीं होता है। achar के लिए आपने हमेशा पक्की वाली अदरक चुननी चाहिए। अदरक को अच्छे से रगड़ कर वॉश कीजिए ताकि इसकी मिट्टी निकल जाए। फिर इसे हमने छील लिया है और इसे फ़ैन में सुखा लिया या इसे किचन टॉवल पेपर से पोंछ कर सुखा लीजिए। लहसुन लेना है 150 ग्राम या फिर एक बड़ा कप। लहसुन को वॉश करके छीलिए, उसके बाद इसे सुखा लीजिए या फिर छीलने के बाद इसे वॉश कीजिए और सुखा लीजिए। बस इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसे धूप में सुखाइए या फिर फ़ैन की हवा में। तो यहाँ पर लहसुन की मात्रा अदरक और हरी मिर्च से ज़्यादा रहेगी। हरी मिर्च हमने यहाँ पर 50 ग्राम ली है, इनके डंठल हमने तोड़कर अलग कर दिए हैं। हमने इस achar में लाल और हरी दोनों मिर्च इस्तेमाल की हैं और मिर्चियों को वॉश करने के बाद और सुखाने के बाद इनके डंठल रिमूव कीजिएगा ताकि इनके अंदर पानी ना जा सके। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप शुरू करते हैं achar बनाने का। तो यहाँ पर एक चॉपर ले लेंगे हम, मिनी चॉपर। आप कोई मिक्सी का छोटा जार ले सकते हैं। हमें बस करना क्या है, इन चीज़ों को अलग-अलग बारीक कोर्सली ग्राइंड करना है, मोटे-मोटे चंक्स रखने हैं। तो अगर आप मिनी चॉपर लेते हैं तो इसमें तो काम बहुत आसान हो जाएगा, लेकिन आप अगर मिक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो आप मिक्सी में पल्स मोड पे इन चीज़ों को पीसिए, थोड़ा चलाइए, थोड़ा रुकिए, ऐसे करते हुए आपको इस तरीके के चंक्स तैयार कर लेने हैं। आप देख सकते हैं इसमें बारीक चंक्स हैं, हमें इसी तरीके का टेक्सचर चाहिए। अगर आप फूड प्रोसेसर का इस्तेमाल करते हैं तो और अच्छी बात है। इसी तरीके से हम लहसुन को भी ऐसे ही चॉप कर लेंगे, बारीक चॉप करेंगे और इसे भी हम एक सेम बोल में ही ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमने मिर्च को भी सेम इसी तरीके से कोर्सली ग्राइंड करना है और इसे भी हम सेम बोल में ही ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस achar में अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का आधे से ज़्यादा हिस्सा हम कोर्सली ग्राइंड करके ऐड करेंगे और एक हिस्सा, एक चौथाई हिस्सा हम ऐसे काट कर ऐड करेंगे। तो इसमें मसाले के साथ साथ हमें कुछ चंक्स भी मिलेंगे जो खाने में बड़े टेस्टी लगते हैं। मिर्च को हमने बीच से थोड़ा सा कट मार्क दिया है और अदरक के जुलियंस किए हैं और लहसुन के ऐसे दो टुकड़े कर लिए हैं। अब ये सारी चीज़ें हम सेम बोल में ही ट्रांसफ़र कर लेंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इसमें कुछ चीज़ें मिलाकर मैरिनेट करने रखेंगे इन चीज़ों को। हम इसमें दो बड़े चम्मच नमक मिलाएंगे। मैरिनेट करने से हमारा achar जल्दी तैयार होगा और एक अलग टेस्ट डेवलप होगा। अब हम इसमें तीन से चार बड़े चम्मच विनेगर यानी कि सिरका ऐड करेंगे। ये चीज़ों को प्रिजर्व करता है, लंबे से लंबे टाइम तक के लिए achar को ख़राब नहीं होने देता, टेस्ट भी अच्छा लाता है। लहसुन का achar अगर आप बना रहे हैं तो सिरका ज़रूर इस्तेमाल करें। तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही साथ इसमें और अच्छा फ्लेवर देने के लिए कलौंजी ऐड कर लेंगे, एक छोटा चम्मच कलौंजी यानी कि Nigella seeds, और इसे हम थोड़ा सा मसल कर ऐड करेंगे।
और इसे अब हम मिक्स कर लेंगे। तो सिरका ऐड कर देने से हमारी चीज़ें मैरिनेट हो जाएंगी, अदरक का कलर काला नहीं पड़ेगा, लहसुन में एक अच्छा सा फ्लेवर रिलीज़ होगा। और ये देखिए, अब आप इसका टेक्सचर, अदरक का कलर पिंक हो चुका है सिरका ऐड कर देने से। तो सिरका आप कोई भी ऐड कर सकते हैं जो भी आपके घर में इजीली अवेलेबल हो। जो चाउमीन में डालते हैं आप वो भी डाल सकते हैं। अब हम इसे ढककर रखेंगे लगभग एक से दो घंटे के लिए। कम टाइम है तो आधे घंटे के लिए रखिए। तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। एक तड़का पैन लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया ऐड करेंगे। ये सभी मसाले हम रोस्ट करेंगे, उसके बाद ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच साबुत सौंफ लेंगे, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा और एक छोटा चम्मच साबुत मेथी दाना। अब हम इन सारे मसालों को रोस्ट करेंगे हल्की आंच पर, ताकि इसमें से एक अच्छा सा फ्लेवर अरोमा रिलीज़ हो सके। हमारे मसाले अगर भुने होंगे तो अचार टेस्टी बनने के साथ साथ ये जल्दी ख़राब भी नहीं होता। हमारे अचार के मसाले भुन चुके हैं, इनमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इन्हें हम ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम इन्हें पीस लेंगे। हमारे मसाले ठंडे हो चुके हैं, इन्हें हम पीस लेते हैं। अब सेम पैन लेंगे और इसमें हम सरसों का तेल गरम करेंगे, लगभग एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा। हम इसमें लगभग छः बड़े चम्मच तेल इस्तेमाल करेंगे और ये सरसों का तेल है। अचार में हमेशा सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें, इससे हमारा अचार लंबे समय तक प्रिजर्व रहता है, नेचुरल प्रिजर्वेटिव का काम करता है और अचार ख़राब नहीं होने देता। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर हम इंस्टेंट अचार बना रहे हैं तो तेल को पहले गर्म कर लीजिए, ठंडा कीजिए, उसके बाद इसे इस्तेमाल कीजिए। गर्म यानी कि धुआं उठने तक हमें इस तेल को गर्म करना होता है ताकि इसके अंदर एक तीखा सा फ्लेवर होता है वो ख़त्म किया जा सके। तेल को हम ठंडा होने देते हैं। इधर देख लेते हैं, एक से दो घंटे बीत चुके हैं। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च हमारे मैरिनेट हो चुके हैं। इनका जो तीखा सा फ्लेवर था वो ख़त्म हो चुका है। अब हम इसमें ये ग्राइंड किए हुए मसाले ऐड कर लेंगे। मसालों को हमने थोड़ा बारीक पीसा है क्योंकि इसमें साबुत धनिया ऐड थी और धनिया को बारीक पीसना ज़रूरी है। और अब हम इसमें ये मसाले ऐड कर लेंगे ताकि हमारे अचार में एक बढ़िया सा अचारी फ्लेवर आ सके। और अब हम इसमें थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे, टोटली ऑप्शनल है, अगर पसंद है तो ऐड कीजिए। कश्मीरी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच, सिर्फ कलर के लिए है, ये भी ऑप्शनल है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं, कलर नहीं चाहते हैं तो आप बिल्कुल स्किप कर दीजिए। अब हम इसमें सरसों का तेल मिला लेंगे, चार बड़े चम्मच। इसमें बस इतना ही तेल काफ़ी है, इसके अलावा बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है एक्सेस तेल की। इसे भी मिक्स कर लेंगे। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते हैं या आपके पास नहीं है तो आपके पास जो भी तेल है, जो भी आप खाते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं इस अचार में। और अब हम अचार को मिक्स कर लेते हैं और अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। इसमें से बहुत ही अच्छे से खुशबू आ रही है। जब आप इसे ट्राई करेंगे, बनाएंगे अपने घर पर, तो आपको वाकई में ये बहुत ही पसंद आएगा। इसी बोल में अगर आप छोड़ देते हैं, नेक्स्ट डे इसे स्टोर करते हैं किसी कंटेनर में तो और अच्छी बात है, बट हम इसे आपको स्टोर करके भी दिखा देते हैं। ऐसा एक कांच का कंटेनर ले लीजिएगा और उसे स्टरलाइज़ कीजिएगा, यानी कि गर्म पानी में अच्छे से धो दीजिएगा, सुखा लीजिएगा कड़क धूप में या फिर माइक्रोवेव में। अब इस कांच के जार में हम सरसों के तेल की कोटिंग करेंगे या फिर आप सिरके से भी कोटिंग कर सकते हैं ताकि हमारा अचार लंबे समय तक प्रोटेक्ट रहे, ख़राब ना हो।
अगर आपके पास कांच का जार नहीं है किसी रीज़न से, तो आप plastic good food grade plastic material में भी ये achar स्टोर कर सकते हैं। बट achar स्टोर करने के लिए प्रायोरिटी हमेशा कांच के जार को ही दें, क्योंकि आपकी सेहत के अकॉर्डिंग या फिर achar के टेस्ट के अकॉर्डिंग कांच का जार सबसे बेस्ट रहता है achar स्टोर करने के लिए। गाइज़, ये achar तैयार है। आप इस achar को धूप पे रखना चाहते हैं एक आध दिन तो आप ज़रूर रख सकते हैं। आप इस तैयार achar को नेक्स्ट डे से खाना स्टार्ट कर सकते हैं। बेहद टेस्टी बनता है। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक दे दीजिए गाइज और शेयर कीजिए इसे अपने दोस्तों के साथ। अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक एंड फॉलो करें ताकि ऐसे ही आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिल सके, और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.